नवास्कार मैं हूँ शम्स ताहर खान और आप देख रहे हैं वारदात आखिर सुशील कुमार और सागर धनकर के भी जगड़े की वज़ा क्या थी क्या फ्लैट किराया या फिर घर खाली ना करना लेकिन इस केस में अब एक नई थेओरी सामने आ रही है तफ्तीश के मताबिक मार्च के महीने में सागर धनकर के दोस्स सोनु महाल की गल्फरेंड के साथ सुशील के एक दोस्स ने बत्तमीजी की इस बात को लेकर सोनु महाल के साथ उसका जगड़ा भी हुआ और बाद में सुशील के उसी दोस्स ने लगाता सुशील को उकसाया नतीजा यह हुआ कि सुशील कुमार जो पहले से ही अपने फ्लैट खाली कराने को लेकर सागर धनकर के साथ लड़ाई लड़ा था इस गल्फरेंड की खबर ने उसके अंदर और गुस्सा भर दिया और इसी के बाद चार और पांच मैं की राद सुशील और उसके लोगों ने सागर धनकर और उसके तीन दोस्तों की बिटाई कर दी जिन में सोनु महाल भी एक था यानि लड़ाई की असली वज़ा डौन की एक गल्फरेंड थी सागर धनकर के कतल के मामले में बेशक सुशील कुमार और उसके दोस्त अजय पकरवाला समेथ कई लोग गिरफ़तार होकर जेल चले गए लेकिन इस मामले की तफ्तीश अब भी जारी है और अब इस तफ्तीश में जो नई जानकारी उभर कर सामने आई है वो अब तक मर्डर मिस्ट्री को फॉलो कर रहे तमाम लोगों को चौंका सकती है क्योंकि अब सागर धंकड की मर्डर मिस्ट्री में न सिर्फ एक लड़की का नया एंगल जुड़ गया है बलकि ये भी पता चला है कि सागर और उसके दोस्त सोनु महाल को सबक सिखाने की पूरी स्क्रिप्ट सुशील कुमार के दोस्त अजय पक्करवाला ने दो महीने पहले यानि मार्च के महीने में ही तैयार कर ली थी असल में सुशील कुमार का अपने जुनियर सागर धंकड के साथ एक फ्लैट पर कबजे को लेकर विवाद चला रहा था कभी सुशील की बहुत ज्यादा इज़त करने वाला सागर भी अब सुशील के साथ बे अंदाज हो चला था लेकिन इसी बीच मार्च के महीने में एक ऐसी वादात हुई जिसने सागर धंकड से सुशील कुमार की नाराजगी को मानो और हवा दे दी ये वो दिन थे जब सागर धंकड और सोनु महाल अपने कुछ दोस्तों के साथ मौडल टाउन के उसी फ्लैट में रहता था जिस फ्लैट को लेकर सागर और सुशील के बीच विवाद चला रहा था हुआ यूँ कि मार्च के महीने में सोनु महाल का वर्थ दे था और अपने वर्थ दे के रोज सोनु ने इसी फ्लैट में अपने कुछ चुनिंगदा दोस्तों के लिए एक पार्टी रखी दी सोनु ने इस पार्टी में अपनी गर्ल्फरिंड को भी बुलाया था लेकिन इसी गर्ल्फरिंड की मौजूदगी में वहां कुछ ऐसा हुआ कि मामला हद से ज्यादा बिगड़ गया इस फ्लैट में अचानक सुशिल कुमार का दोस्त अजेब बकरवाला आधम का इतिफाक से तब फ्लैट में न तो सागर धनकर था और नहीं सोनु महार दोनों किसी काम से बाहर गय हुए थे लेकिन उनके पीछे घर में सोनु का रसोया और उसकी गर्ल्फरिंड मौजूद थी घर पूरी तरह से सजा हुआ था और सोनु की अपनी गर्ल्फरिंड के साथ कमरे में तस्वीर भी लगी हुई थी चुकि इसी पैट को लेकर सागर धनकर का सुखिल कुमार के साथ पहले से ही विवाद चला रहा था सुखिल कुमार के दोस्त अजय बकरवाला ने जब ये सब कुछ देखा तो उसका दिमाग खराब हो गया उसने घुसे में वहां सागर धनकर और सुनु महाल की गयर मौजुदगी में ही न सिर्फ दोनों के नाम जम कर गाली गलोज की बल्कि सुनु की गर्ल्फरिंड को भी हद से आगे बढ़कर जलील किया यहां तक की वहां से जाते जाते अजय ने अपने मौबाइल फोन में सुनु की गर्ल्फरिंड की तस्वीर भी क्लिक करने और उसे सुनु और सागर से दोस्ती का अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहने को कहा इसके बाद अजय तो चला गया लेकिन जब सागर और सुनु घर लोटे तो रसोईय से लेकर गर्ल्फरिंड तक ने अजय बकरवाला की शिकायब और बताया कि किस तरह से उसने इस फ्लैट में पहुँच कर हर किसी को जलील किया और उन्हें गालिया दुए अब घुसा होने की बारी सुनु महाल और सागर धंकर की थी अजय बकरवाला के रवये से घुसा कर दोनों ने फौरण ही उसे फोन किया और सुनु ने अजय को बुरी तरह धंकाया उसके साथ गाली गलोज की और उसे देख लेने की धंकी दिया चुकि यह सारा मामला फोन पर ही हो रहा था तब तो बात इससे आगे नहीं बढ़े लेकिन अजय बकरवाला ने सुनु और सागर को लेकर अपने मन में खुंदक पाली और दोनों से बदला लेने का मौका धूडने लगा दिल्ली सरकार में फिजिकल एडूकेशन के टीचर अजय बकरवाला के साथ सुशील कुमार की पुरानी दोस्ती है फ्लैट पर कबजे को लेकर ही सुशील कुमार भी सागर भंकर और सोनु महाल दोनों को नापसंद करता था और अजय को भी इस बात की ख़बर थी जब बड़े था और सामको पार्टी होनी थी दोपहर के वक्त सोनु महल और सागर उस फ्लैट में नहीं थे उसी दोरान सुसील का जो साथी है अजय वो उस फ्लैट में आता है फ्लैट में केवल सोनु की गर्फ्रेंड और एक रसोया वो मुझूद होता है आजय बक्तरवाला वो काफी नशे में रहता है वो सोनु की गर्फ्रेंड के साथ काफी बत्तमीजी करता है गाली गलोज करता है उसके बाद वहाँ से चला जाता है सागर और सोनु महल जब उस फ्लैक में दाखिल होते हैं तो सोनु की गर्फिंड सारी बातें सोनु को बताती है जिसके बाद सोनु और सागर आग बबूला हो जाते हैं दोनों फोन करके सुसील और आजय को काफी गाली गलोज करते हैं तो इस हत्या कांड के बाद जो क्राइम ब्रांच है वो इस सागर की हत्या में मोटिव की तलास कर रही थी, ये एक strong motive मिला, दरसल दोनों ही के बीच, चाहे सुसील और अजय, ये दो एक गुट थे और सागर और सोनू, ये दोनों एक गुट थे, इन दोनों के बीच दरार की जो पहली वजय थी, वो यही सोनू की girlfriend थी, जिसके साथ अजय ने गाली गलोच की, और फिर देखते देखते ही, दोनों गुटों में दुस्मनी इतनी बढ़ गई, कि एक दिन 46 साल स्टेडियम में सुसील और अजय ने नीरस बवानिया, जो कुख्यात गैंगिस्टर है, उ साघंगर को बुरी तरह से मारा, सोनू को बुरी तरह से मारा जिसमें इलाज के दोरान, जो साघंगर है, उसकी मौट हो गई, पुलिस सूत्रों की माने तो बस यहीं अजय बक्करवाला को सोनू महाल से बदला लेने का मौका मिल गया, अब हजय ने दोनों के खिलाब सुष पत्रसाल स्टेडियम में सुशील कुमार का एक छत्र राज चलता था और उसके अंडर कोचिंग करने वाले पहलवानों की एक अच्छी खासी फौज थी। सुशील को भी अपने इस वजूद का कुछ ज्यादा ही गुरूर था। फ्लैट को लेकर दोनों पक्षों के बीच तनाव भी लगातार बढ़ रहा था। और तब मई के महिने में वो वक्त आ गया जब सुशील कुमार ने सागर धंकर और सुनु महाल को सबक सिखाने का फैसला कर लिया। अजय की बातों ने मानो इस मामले में आग में घी का काम किया। करिंट लोकेशन का पता चल गया। अब ये मामला लगातार गरमता जा रहा था। सुशील के पास पहलवानों की तो खैर लंबी फौच थी। अजय बकरवाला ने भी फोन कर असौदा गैंग के बिजेंगर और बिंदर से लड़कों को लेकर आने को कहा। देखते ही देखते दसियों गुंडे बदमाश भी छत्र साल स्टेडियम में इकठा हो गए। और फिर वो उसी राद सागर धनकर, सोनु महाल और उनके एक दोस्त अमित को उनके फ्लैट से उठा कर ले आए। इसके आगे की कहानी तो आपको पता ही है। सुशील और अजय ने अपने गैंग के साथ मिलकर उस राद सागर धनकर को इतना पीटा कि अगले दिन सुबह अस्पताल में उसकी मौत हो गई। जबकि पिटाई से सोनु महाल की हालत बिखर गए। देर रात खबर मिलने पर पुलिस भी वहाँ मौके पर पहुँची। लेकिन तब सिवाए प्रिंस नाम के एक लड़के के कोई और पुलिस के हाथ नहीं लगा। इसके बाद सुशील और अजय बक्तरवाला पूरे तेरा दिनों तक दिल्ले पुलिस से बचने के लिए फरारी काटते रहे। यहां तक कि पुलिस को दोनों के नाम ही नाम का भी एलान करना पड़ा। लेकिन आखिरकार जब दोनों गिरफतार हुए तो पुलिस को उन्होंने फिर से उल्चाने की कोशिश के। असल में फ्लैट के विवाद की कहानी तो पुलिस को पता थी लेकिन पुलिस को इस वारदात के पीछे कोई और स्ट्रॉंग मोटीव या यू कहें कि कोई तातकाली कारण यानि फौरी वज़स समझ में नहीं आ रही थी लेकिन जब पुलिस ने इस मामले के दूसरे किरदारों यानि सोनो और सागर के दूसरे दोस्तों से पूछताच की तो ये नई गर्ल्फिंड वाली कहानी उभर कर सामने आई इसके बाद पुलिस ने सोनो महाल की गर्ल्फिंड को भी बुलाया और उससे पूछताच की गर्फेंड ने भी सोनू के बर्दे के रोज हुई बारदात की पूरी कहानी पुलिस के सामने बयान की और तब ये बात साफ हुई की कैसे अजय बकरवाला ने सोनू महाल से अपनी दश्मनी निकालने के लिए ये साद़िश रची और सुशील कुमार के घुसे को हवा दिया गैंक्स्टर काला जठेडी के भांजे सोनु महाल से भी सुशिल कुमार के रिष्टे कभी अच्छे हुआ करते थे लेकिन इस रिष्टे में आधा जहर तो अजय बक्करवाला नहीं घोल दिया था रही सही कसर चार और पांच मईं की दाथ को पूरी हो गए सुशिल कुमार जब अपने दोस्ट अजय बक्करवाला के साथ अपने पूरे गैंग को लेकर सागर को अगवा करने पहुचा तो एक बार फिर यहां सोनु महाल अजय बक्करवाला और सुशिल कुमार के आड़े आ गया उसने दोनों को सागर धनकर को वहां से ले जाने से रोखने की कोशिश की अजय तो खैर सोनू से पहले से ही नाराज था सोनू की ये बाद सुशील को भी बेहद नागवार गुजरी और तब सुशिल कुमार और अजय ने अपने पूरे गैंग के साथ मिलकर सागर के अलावा सुनु महाल और उनके एक दोस्त अमित को भी वहां से अगवा कर दिया और फिर चत्रसाल इस्टेडियम में लाकर उन्हें पूरी तरह पीटा सुशिल कुमार ने सागर धंकर को पीटा क्यूंकि वो फैट पर कबजे को लेकर लगातार सुशिल कुमार को ललकार रहा था चुनौती दे रहा था उसे बार बार भला बुरा कहता था जबकि अजय बकरवाला ने सोनू महाल को पीटा क्यूंकि उसकी सोनू से पुरानी दुश्मनी थी खासकर सोनु के बर्थने वाले रोज दोनों की एक दूसरे के साथ गाली गलौज हुई थी और दोनों ने ही एक दूसरे को देख लेने की धमकी भी दी थी और च्छत्रसाल स्टेडियम में अजय को सोनु से बदला लेने का मौका मिल गिया कि टूसरे का दूसमन सागर तो दूसरी तरफ अजय का दूस्मन सोनु दोनों ही और सुसीधने मिलकर अपने दूसमनों के खाद्बे का प्लान मनाए इसके तहत नीरज दूसमनया के बूर्गों को बुलाया गया यहां तक ही उन बूर्गों में चार ऐसे लोग हैं जो कि पहले से ही जिन पर क्रिमलर रिकॉर्ड दर्ज है वो आते हैं लाठी डंडो से उसके बाद सागर की जम कर पिटाई सुसील करता है जबकि अजय सोनू को मारता है एक लड़की को लेकर जो जगडा था उसके बाद किस तरीके से छत्रसाल स्टेडियम में जो सुसील का दबदबा था कहीं न कहीं सुसील के कान भरे अजय ने अपने दुस्मन अपने दुस्मनी को साधने के लिए और उसके बाद फिर देखते ही देखते सुसील और सागर जो गुरू चेले का जिनके बीच रिस्ता था वो इस अंजाम पर आया कि आज सुसील स सागर के हत्याकान में फिलहाल जेल में मौझूद हैं। लेकिन काला जठेडी ने उसे जड़कर फोन रख दिया। जबकि सूत्रों की माने तो अस्पताल में इलाज के बाद जब सोनु महाल थोड़ा ठीक हुआ तो उसने अपने मामा काला जठेडी को फोन कर पूरे वाके के बारे में बताया। और सुशील के साथ साथ अजय बकरवाला को भी सबक सिखाने की मांग कर डाली। कहते हैं कि इसी के बाद से सुशील कुमार और अजय बकरवाला की डर के मारे हालत खराब है। और दोनों को जेल में भी मौत का डर सता रहा है। अरविन दोचा, दिल्ली, आज तर। सुशील कुमार फिलहाल ने आई खिरासत में मंडोली जेल में है। पर सवाल यह है कि क्या जेल में रहते हुए भी सुशील कुमार इस केस से जुड़े गवाहों को धंकी दे रहा है। पूरी कहानी इस ब्रेक के बाद आप देखते रही है वारदात क्या सागर धंकर मडर केस के पीड़ितों और गवाहों को डराया और धंकाया जा रहा है। और क्या यह धंकी सुशील कुमार और उसका दोस्त अजे दे रहे हैं। दिल्ली पुलिस का कम से कम तो यही मानना है। दिल्ली पुलिस का कहना है कि सुशील कुमार और अजे को अगर जमानत मिली तो बाहर आकर इस केस से जुड़े तमाम एहम गवाहों को धंका सकते हैं। या फिर उन्हें लालच देकर उनकी गवाही को पलटवा सकते हैं इसे लिए उनकी जमानत नहीं होनी चाहिए वैसे इस मामले में सोनु महाल की गर्लफरिंड के अलावा एक और लड़की की भी भूमी का सवालों के घेरे में है और वो लड़की है सुशील कुमार की वो जूनियर जिसने फरारी के दोरान अपनी स्कूटी सुशील कुमार को दी थी सुशील अपने साथी अजय बकरवाला के साथ इसी स्कूटी से कहीं जाते हुए बहरी दिल्ली से फख़ा गया था पुलिस ने इस मामले में अब उस लड़की से भी पूछताच कर ली लेकिन अब तक की तफ्तीश में सिवाए एक स्कूटी देने के इस वार्दात में उसकी कोई और भूमी का सामने नहीं आई है तो ये है वार्दात के पीछे की फौरी वज़ा और मामले का गल्फरिंड एंगल लेकिन अब दिल्ले पुलिस ने सुशिल कुमार और अजय बकरवाला को लेकर जो कुछ कहा है वो भी सुन लीजिए दिल्ले पुलिस का कहना है कि चूँकि सुशिल कुमार बहुत ही प्रभावशाली और मजभूत आदमी है वो इस मामले में पीडितों और गवाहों को मैनुपुलेट करने या उन्हें डराने धमकाने की कोशिश कर सकता है इससे मामले की जांच प्रभावित हो सकती है पुलिस ने अदालत में दोनों की जमानत अरजी के खिलाव भी यही तर्क दिया है और कहा है कि सुशील और उसके साथ ही अजय की किसी भी हालत में जमानत नहीं होनी चाहिए दिल्ली पुलिस ने बकायदा अदालत में एक अप्लिकेशन दायर करके यह भी कहा है कि जो चार गवाह है इस पूरे मामले में वो पिडित भी है उन पर जान का खत्रा है सुसील और उसके सहयोगी वो उन पर हमला कर सकते हैं लहाजा इनकी सुरक्षा बढ़ाई जाए अर्विन दोचा दिल्ली आज तर तो वारदात में फिलाल इतना ही मगर आज तक पर खबरों का सलसला लगातार जारी बढ़ाई